आओ संत महात्माओं, दास आशा करता है कि आप सब स्वस्थ होंगे और ईश्वर का गुणगान गा रहे होंगे, परमात्मा की कृपा आप पर हो रही होगी। आओ संत महात्माओं, एक बहन जी पेट की दर्द से व्याकुल हुई और इतनी व्याकुल हुई कि जब असहनीय पीड़ा हुई तो उन्होंने डॉक्टर को दिखाया और डॉक्टर से कहा मेरे ऐसे ऐसे पेट में तकलीफ है, समस्या है, आप चेकअप करके दवाई दे दें। तो डॉक्टर साहब ने चेकअप किया और दवाई दे दी और दवाई दे करके उन्हें बता दिया कि ये दवाई, ये टाइम पे दवाई खा लेना तो दातार कृपा करेगा, आप स्वस्थ हो जाओगे। अब वो बहन जी अपने घर को चली आई और उन्होंने उस दवाई को खा लिया और जैसे ही उन्होंने दवाई को खाया कुछ समय तक कुछ नहीं हुआ, लेकिन पंद्रह बीस मिनट के बाद में उन्हें उल्टी भी शुरू हो गई और ज़्यादा तकलीफ शुरू हो गई। अब पूरे शरीर में खुजाहट भी चालू हो गया। अब उन्होंने कहा दवाई तो मैंने खा ली और बिल्कुल बेचैनी बढ़ गई। तो वो डॉक्टर साहब के पास गई, डॉक्टर साहब ऐसे ऐसे दवाई जो आपने कहा था मैंने खा ली, उल्टी भी शुरू हो गई और तकलीफ और भी पेट में दर्द ज़्यादा है, अब तो ऐसा लगता है कि खुजाहट भी पूरे शरीर में हो गया। डॉक्टर साहब ने दवाई को चेक करा जो कि उन्होंने पर्चे पे लिखी थी जो थी, बोले दवाई तो मैंने सही दी थी। तो उनसे पूछा कि आपने दवाई खा ली थी? जी बोले मैंने दवाई खा ली थी। कैसे खाई थी? वो तीन जो पुड़ियाँ दी थी। तो वो कहती है मैंने तीनों पुड़ियाँ एक साथ खा ली थी, आपने कहा ना टाइम पे दवाई ले लेना, तो मैंने टाइम से वो एक साथ ही खा ली। आओ संत महात्मा, <clears throat> doctor साहब माथे पे हाथ रख के बोले फिर तो आपके तकलीफ होती, रिएक्शन तो होता ही, जब अपने हाथ से ज़्यादा दवाई एक साथ खा ली तो आपके तकलीफ तो होना लाजमी है। मैंने तो ये कहा था आप तीन टाइम खाना, आप समय से दवाई लेना, मैंने ये थोड़ी कहा था कि आप एक बार में खा लेना। आओ संत महात्मा, होता क्या है, जो वचन आते हैं यानी खान पान है तन के खातिर रूह का कोई संबंध नहीं। आओ संत महात्मा, वचन तो क्या आ रहा है लेकिन हम उसके उपरांत हम समझ क्या रहे हैं, यानी जो सतगुरु हमको सिखाना चाह रहे हैं तो हम उसे निगेटिविटी की ओर ले जाते हैं। यानी हमें बता रहे हैं कि इस प्रकार से आपको सेवा सत्संग सिमरन समय से करना है, टाइम से करना है। ऐसा भी नहीं है कि पाँच पाँच घंटे आप बैठ गए तो सेवा भी चले, सत्संग में सिमरन भी एक ही बार में आपने सारी यानी दवाई खा ली।
इसके उपरांत सतगुरु कह रहे हैं कि समय से, यानी सेवा भी, सत्संग भी, सिमरन भी, सेवा के लिए भी समय निकालिए, सिमरन के लिए भी, और सत्संग में भी जरूर जाना है। तो आओ संत महात्माओं, तकलीफ कब होती है, कब इंसान परेशान होता है? जब ये जो तीन दिव्य शस्त्र सतगुरु ने बख्श दिए, तो इनमें से हम एक को कर लिया और बाकी को छोड़ दिया, तो फिर वास्तव में फिर वो फायदा नहीं होता। फिर हम शिकवे शिकायत में आ, समय व्यतीत कर देते हैं कि महात्मा जी मुझे तो पाँच साल हो गए, मुझे तो तीन साल हो गए, और मेरे तो जो मनोकामना पूर्ण नहीं हो रही, मैंने तो क्या मांगा था, इसलिए सत्संग रखाऊंगी। आओ संत महात्माओं, यानी अब शर्त चल रही है प्रभु के सामने भी, परमात्मा से भी शर्त कर रहे हैं, परमात्मा तू मेरी ये मुराद पूरी कर दे तो मैं सत्संग कराऊंगी। अगर मुराद पूरी हो जाती है तो सत्संग हो रही है, वरना सत्संग ही नहीं हो रही। अगर कोई बात सही हो रहे हैं तो तो सिमरन हो रहा, वरना सिमरन ही नहीं हो रहा। अगर किसी संत महात्मा ने ज्यादा कहा तो सेवा हो रही है, वरना सेवा ही नहीं हो रही है। आओ संत महात्माओं, जैसे मोबाइल में नंबर होते हैं और नंबर यदि एक भी गलत लग जाता है तो बात नहीं होती, कनेक्शन नहीं जुड़ता। आओ संत महात्माओं, जीवन को निखार लाने के लिए सतगुरु ने पांच प्रण, नौ शक्ति, दसवां ब्रह्म और तीन ये जो आपको दिव्य शस्त्र, दिव्य शस्त्र जो कि हर परेशानी को काट देंगे। आपकी परेशानी आएगी चली जाएगी, आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगी। आपको ऐसा विश्वास रखना है, आपको इटरनल परम परमात्मा के साथ, परम आनंद स्वरूप सच्चिदानंद के साथ आपको जोड़ दिया, आपका मेल मिला दिया, आपका इंट्रोडक्शन करा दिया। आप क्या चाहते हैं? आपको साक्षात बातचीत करिए, आपके सामने हाजिर नाजिर है। आओ संत महात्माओं, तो सदगुरु इस ओर इशारा दे रहे हैं कि जो वचन आए तो उनके मायने यदि हम सही सम, सही से समझ करके और अपने जीवन में यदि अपनाते हैं तो वास्तव में फायदा होता है। फिर वो सेवा सत्संग कभी नुकसान नहीं करती, हमेशा फलीभूत होती है। और इतिहास गवाह है, जिस जिस महात्मा ने भी सेवा मन से कर ली, तन से, तो पता ये चला, यानी तीनों चीजों से अगर उसने सेवा कर ली पूरी तल्लीनता के साथ, तो बड़े से बड़े बिगड़े काम संत महात्माओं के बन गए। जो बीमार हो गए वो स्वस्थ हो गए, जो कंगाल है वो मालामाल हो गए, जो बुद्धिहीन है वो यानी बुद्धि वाले हो गए, विद्वान हो गए। तो इसके यहाँ किसी चीज की कमी है? ए नादानों क्यों डरते हो इस दर पर शीश झुकाने से? ए नादानो, ये वो दर है जहाँ शीश चढ़ाए जाते हैं और दुनिया के सताए लोग यहाँ सीने से लगाए जाते हैं। आओ संत महात्माओं, सत्य का दरबार है, परम प्यार से बोलेंगे धन्यवाद।